हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी Corset कैसे बनाना है पुरानी जीन्स के साथ। सब अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी पैटर्न वगैरह। एंड सॉरी मुझे थोड़ा कोल्ड हो रखा है तो मेरी आवाज़ उतनी अच्छे से आ ना पाए। तो ये जो Corset पहन रखा है ये मैंने बिना बुनिंग के बनाया है, मतलब कुछ भी प्लास्टिक वाला इसमें सामान मैंने यूज़ नहीं करा। तो यहाँ पे मेरी पुरानी जीन है, इसमें मैंने बैग बनाया था, उसकी एक लेग अभी बाकी थी। ये स्ट्रेचेबल जीन है, मैं आपको बता देती हूँ, इसमें मैं कोई भी चैन या जिप का यूज़ नहीं करूँगी। स्ट्रेचेबल है इसलिए ईजिली पहनी जा सकती है। तो सबसे पहले जो फिटिंग होती है जिनकी मैंने वो कट कर दी। मेरे पास सिर्फ वन लेग थी, मुझे वन लेग के अंदर ही पूरा Corset बनाना था। तो इस तरीके से आप भी क्या करें, अपनी जो भी जीन है उसको जो फिटिंग से वो निकाल दें पहले, मतलब कटिंग कर दें। और यहाँ पे मैंने अर्बेनिक से एक Corset मंगवाया था। ये जो मंगवाया ना इसके अंदर बुनिंग का काम करा हुआ है और प्लस इसमें कोई जिप डिटेलिंग नहीं है, ठीक है। तो मैंने पहले ना पैटर्न कट कर लिया, ये न्यूज़पेपर पे मैंने कट करा है, बट मैं आपको पेस्टिंग पे बताऊंगी क्योंकि न्यूज़पेपर के ऊपर जो मार्क है वो आपको दिखेंगे नहीं, इसलिए मैंने पेस्टिंग के ऊपर मार्क लगाए हैं। तो सबसे पहले आप कोई भी टॉप, आपकी कोई भी ऐसी ड्रेस जो स्ट्रेचेबल ना हो, इस तरीके से रख के आपको फिटिंग का मार्क लगाना है, जैसे मैंने लगाया। ये मेरी खुद से बनाई हुई ड्रेस है, शहनाज गिल की ड्रेस को देख के मैंने ये रिक्रिएट करा था, सिल्वर कलर की ड्रेस। ये स्ट्रेच नहीं है इस कपड़े के अंदर, तो मैंने वैसे मार्क लगा के डार्क करके आपको दिखा रही हूँ। ये फिटिंग का मार्क जैसे मैंने वो ड्रेस रखी है लगा लिया, सेम आपको ऐसे ही लगाना है। अभी हमें इसमें क्या करना है, मार्जिन प्लस करना है। ये तो हमारी एग्जैक्ट फिटिंग है, मैंने बोला ना कि वो स्ट्रेचेबल नहीं है, तो इसलिए हमें आधा आधा इंच साइडों पे मार्जिन रखना है। एंड अगर आपकी जो जीन है वो स्ट्रेचेबल नहीं है, मेरी तो स्ट्रेचेबल है, अगर जो स्ट्रेचेबल नहीं है तो मार्जिन प्लस ज़्यादा कर लेना, मतलब दो दो इंच कर लेना। फिर उसके बाद जो सेंटर ले लिया मैंने, जो हमने ये लगाया मार्क, इसका सेंटर ले लिया। सेंटर लेके मैंने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लिया। बहुत ही सिंपल तरीके से बता रही हूँ आपको Corset का ये पैटर्न। ऊपर से आपको ढाई इंच छोड़ना है, two and half, two and half, नीचे से आपको one and half, one and half both side, और फिर से स्ट्रेट लाइन लाइक तिरछी लाइन ऐसे ड्रॉ कर देना है दोनों साइड से, ठीक है। दोनों साइड से कर लिया, टू एंड हाफ और नीचे वन एंड हाफ, तो स्ट्रेट लाइन ड्रॉ हो चुकी है। इसके बाद नेक्स्ट जो मैं पैटर्न का मार्क लगाऊंगी वो मैं Corset का यूज़ करके लगा रही हूँ, नॉर्मल बेसिक लगा रही हूँ एक बार, लेकिन मैं बिना आपको इसके भी बता दूँगी, अगर आपके पास कोई Corset नहीं है तो आप ऐसे भी लगा सकते हो। सेंटर पे आपको क्या करना है, फोर एंड हाफ, देखा सेंटर पे मैंने लगाया फोर एंड हाफ पे मार्क लगाओ, सेंटर पे इस साइड भी लगा दो, दोनों साइड फोर एंड हाफ का गैप रखना है आपको सेंटर से मिलाकर, four and half, four and half. नीचे आपको जाना है, जो सेकंड लाइन है, सेंटर नहीं लेना, सेंटर से बात नहीं कर रही, सेकंड लाइन जो बात करूँ वहाँ से three and half, three and half का मतलब नीचे की जो विड्थ है ना वो ज़्यादा होनी चाहिए ऊपर के कंपेयर में, ठीक है। तो नीचे three and half second line से करना है, सेंटर की लाइन से, और रैंडमली लाइक इस तरीके से गोलाई में आपको मिला देना है, ठीक है। ये थोड़ी सी गोलाई मेरी ऊपर नीचे हो रही है because ये मैं पैटर्न आपको नॉर्मली एक्सप्लेन कर रही हूँ। कटिंग तो मैंने न्यूज़पेपर पे करी है, वो मैंने अच्छे से करी है। अभी मैं आपको यहाँ बता रही हूँ, ये ये गोलाई इस तरीके से आनी चाहिए। मैंने जो पैटर्न कट करा हुआ है वो मैं इसके ऊपर रख दिया मैंने, ऐसे आपकी आनी चाहिए। और सेम पलट के आप दूसरी साइड लगा लो इसको इस तरीके से। मैं आपको इसमें एक चीज़ और बता देती हूँ, चाहे कट करने को आप तीन ही पार्ट कट कर लो, उसको उल्टा करके आप कटिंग कर सकते हो, लेकिन अगर आप बिगनर हो, पहली बार कट कर रहे हो, तो मैं ऐसा नहीं सजेस्ट करूँगी, पूरे छः पार्ट अलग कट करो, मार्क लगाओ और फिर कटिंग करो, नहीं तो तीन से भी हो जाएगा काम। तो तो यहाँ पे मैं आपको फिर से लगा के दिखा रही हूँ ऊपर Corset. और अब जो साइडों का मार्क है ये Corset का, थोड़ा सा ऊपर हो ताकि मार्जिन में आएगा हमारा, ठीक है। सेम मैं नीचे लगा लूँगी इसी तरीके से, नीचे भी लगा लिया, मार्जिन छोड़ना है अपने अकॉर्डिंग। तो ये मैं डार्क करके दिखा देती हूँ आपको मार्क में इस तरीके से। अगर आपके पास अब यहाँ पे Corset नहीं तो कोई चक्कर नहीं है, आप ऊपर से दो इंच का छोड़ दो, नीचे से थ्री इंच का छोड़ दो साइडों पे और मिला दो सेंटर में। और ऊपर से जो हमारी नेक डिटेलिंग है उसको मैंने मिला दिया। तो आपको आधा दिख रहा है Corset हमारा वन साइड का, ये जो मार्क है ये हमारा Corset है, ठीक है। ये हमारे इधर के तीन पार्ट हैं, ठीक है। यही थ्री पार्ट हम उल्टे करके कट करेंगे ना फैब्रिक पे तो भी हमारे वो छः पार्ट कंप्लीट हो जाएंगे लाइक। बट मैं वही कह रही हूँ कि पूरे छः कट करो, ईजी हो जाता है हमें। ऐसे फोल्ड करके कट करोगे तो भी इक्वली कट हो जाएगा, बिल्कुल जो साइडों का है हमारा जो Corset की पूरी डिटेलिंग है पैटर्न है ये एक साथ कट हो जाएगा। तो ये भी एक तरीका है कटिंग करने का, इसको खोल के। तो ये हमारे पूरे टोटल छः पार्ट हो गए, इन पे मार्क लगाना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से कट करके आप बना सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको और दिखा रही हूँ एक बार, two one two three four five six, ठीक है। मैंने इन्हीं मैंने पेस्टिंग कट नहीं करा, ये पेस्टिंग में नॉर्मल आपको बताया, मैंने न्यूज़पेपर पे कट करें। ये आपको पार्ट्स मैं दिखा रही हूँ, टोटल छः पार्ट्स इनको मिला रही हूँ मैं। इस तरीके से आप पहले कट कर लें। अगर आपके पास कोई पैटर्न वाला ऐसे फैब्रिक नहीं है, लाइक जैसे मेरे पास नहीं है लाइक कुछ भी, तो मैंने न्यूज़पेपर यूज़ कर लिया, आप यूज़ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये हमारे छः पार्ट हैं। अभी आती है, देखो मेन तो इसमें पैटर्न था जो हमारा हो गया, इसमें अब आता है हमारा लाइक मार्क लगाना और कटिंग करना, फिर स्टिचिंग करना। ये तो बहुत ही आसान है, जिसको पैटर्न समझ आ गया बस उसको मतलब Corset आ गया। अभी अपनी जीन अच्छे से बिछा लो, जहाँ से कटिंग करिए उसके ऊपर सारे पार्ट्स रख लो और वन बाय वन पार्ट्स के साइडों पे मार्क लगाते जाओ, जो पार्ट का हमारा लाइक जितना मेजरमेंट है, और उसी शेप में उसे कट करते जाओ। जैसे मैं कटिंग कर रही हूँ, मैंने मेरे पास ओनली वन लेग थी जीन की, तो उस हिसाब से अगर आपके पास खुला कपड़ा है, खुली जीन्स है, लाइक दो तीन है, तो आप उस अकॉर्डिंग अपनी कटिंग कर सकते हो, मतलब अच्छा खासा। तो मेरे पास जितनी थी मैंने उसको फंसा फंसा के कटिंग करी है। नेक्स्ट आपको छः के छः पार्ट को इस तरह से जोड़कर बिल्कुल इक्वली, बिल्कुल सही तरीके से जोड़कर आपको न्यूज़पेपर के ऊपर रख लेने हैं और साइडों पर फिटिंग का मार्क लगाते जाना है। ऊपर जो हमने वी शेप में दिया गुलाई थी वो छोड़ दो, सिर्फ साइड वाली, ये जो मैं जितना दिख रहा है आपको जहाँ पे मार्क लगाया ये वाला, सिर्फ इतना ही मार्क लगाना है आपको, और वो अपनी जो हमारी कट करे हो वो डिटेलिंग हटा दो, ठीक है। अभी क्या करना है, जो साइडों पे मार्क लगा उसको स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दो, मिला दो मतलब दोनों लाइनों को। ये मिलाई मैं लाइन एंड then मैं नीचे से मिलाया। हमें ऊपर का कोई मतलब नहीं जो हमने वी करा है और नीचे से गोलाई करा है, पीछे का पैटर्न बिल्कुल इक्वल आएगा, कहते हैं ना चौरस आएगा, बिल्कुल ऐसे आएगा। अभी मैं थोड़ा मार्क आपको डार्क करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको दिख जाए न्यूज़पेपर के ऊपर। तो ये हमारा पैटर्न है, बिल्कुल एकदम चौरस पीस निकल के आएगा ये न्यूज़पेपर के अंदर से, ठीक है। यस, अब हम इसको कर देंगे कट, इस तरीके से कट कर। बैक साइड तो बहुत ईजी है, कुछ भी नहीं है बैक साइड में, तो अपने अकॉर्डिंग आप चाहे जैसी भी पैटर्न रखना चाहते हो बैक में रख सकते हो। तो नॉर्मली मैंने कट करा, ये हो गया हमारा बैक का कटिंग, ठीक है। अभी हम इसके अंदर जैसे वही पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, पार्ट्स में थोड़ा रखते हैं तो Corset की फिनिशिंग अच्छी आती है, लुकिंग भी बहुत अच्छी लगती है। तो ऐसे डबल फोल्ड कर लेना आपको, इसमें कोई मेजरमेंट नहीं है, जस्ट आपको थोड़ा सा तिरछा रखना है स्केल को और मार्क लगा। एक लाइन ड्रॉ करी मैंने, देन सेकेंड लाइन ड्रॉ करी, थर्ड लाइन ड्रॉ करी, बस। टोटल हमारे आठ पार्ट निकल के आएंगे। मेक श्योर मार्क लगाते जाना तभी साथ के साथ, ठीक है। तो वापस फोल्ड करना है आपको और वैसे कट करते जाना है। एक कट हो गया, सेकंड कट हो गया, थर्ड कट हो गया। तो ये चार पार्ट हैं, हाथों हाथ इन पर लगा दो उनके कि वन टू थ्री फोर और उल्टे करके फाइव सिक्स सेवन एट, ये टोटल हो गया। अब इनको सीक्वेंस वाइज लगा दो, one two three four four five इकट्ठे आए हैं, सिक्स सेवन एंड एट, बस। इसी को जीन पे रखो, फैब्रिक कट कर दो, ये हमारा बैक पार्ट हो जाएगा। तो फ्रंट पार्ट मैंने आपको दिखा दिया था, पहले कटिंग करा। अभी हमने बैक के भी पार्ट्स सारे कट कर दिए, एट के एट पार्ट्स। एट में मतलब वैसे तो सेवन है, लेकिन जो हमने सेंटर वाला कट नहीं करा जहाँ पे जॉइंट है, ये सेंटर सेंटर में जो पड़ा है, ये दो पार्ट माने मैंने, ठीक है, दो पार्ट के अकॉर्डिंग करा, क्योंकि फोल्डिंग करके करा था ना इसलिए। नेक्स्ट इन पार्ट्स को हमें जॉइंट करना है, तो ये पार्ट को इसके ऊपर रखा, राइट साइड अंदर, रॉन्ग साइड बाहर, स्टिच कर दिया, इसको सीधा कर दो, किया। अब दूसरे पार्ट को इसके ऊपर रखो, स्टिच कर दो। ऐसे सारे पार्ट्स एक दूसरे के ऊपर रखते हुए स्टिच कर दो सारे, बस मेक श्योर राइट दोनों अंदर, रॉन्ग दोनों बाहर। सेम ऐसे ही दोनों राइट अंदर एंड then stitch. तो कंप्लीट दोनों पार्ट्स को इस तरीके से स्टिच कर देना है। तो दोनों सारे पार्ट्स को मैंने मतलब आगे फ्रंट का और बैक का सारे पार्ट्स मैंने जॉइंट कर दिया, आप देख सकते हैं। ध्यान से करना है, one two three four five six जिस सीक्वेंस में ही करने हैं सारे, गलती ना हो जाए बिल्कुल भी। तो ये होने के बाद अभी हमें इनको दबाना है, पास पास में स्टिच चलाना है। लाइक जितने भी स्टिच हैं अंदर वाली साइड स्टिच चलाते जाओ। अभी मैं आपको बताती हूँ कैसे से ये है अंदर वाली साइड, कपड़े को भी नीचे से अंदर वाली साइड करना है। जैसे यहाँ से मैं अभी आपको दिखाऊंगी, अंदर वाला स्टिच चलेगा, ऐसे अंदर किया और यहाँ पे स्टिच चलाया। सेम अगेन कपड़े को अंदर वाली साइड करा और अंदर अंदर वाली साइड स्टिच चलाना है। बस जो सेंटर में लाइन आती है उसको दोनों साइड से खोल दो कपड़ा, से मैंने आपको दिखाया, प्रेस करके दोनों साइड से खोल दिया और दोनों साइड चलानी है, बाकियों पे अंदर वाली साइड सेम इस तरीके से अंदर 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 वाली साइड चलानी है स्टिचेस सारी। तो यहाँ पे मैंने चला के आपको दिखा दी, फर्स्ट सेकंड ये दोनों साइड चलेगी, इसका भी अंदर वाली साइड और यहाँ भी सेम मैंने बैक पार्ट पे किया है, ये अंदर वाली, ये जो बिल्कुल अंदर में जो मैंने जॉइंट हुई है उसमें दोनों साइड आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब दबा दिया, जो नीचे का फैब्रिक है उसको भी वो भी दब गया, ऊपर से भी फिनिशिंग अच्छी आ गई है। अभी हमें क्या करना है, मैं आपको फ्रंट बैक दिखा रही हूँ। दोनों साइडों को राइट साइड अंदर रखने हैं, जैसे राइट उसका भी फ्रंट का भी राइट है और इसका भी राइट, अंदर साइड चले गए, रॉन्ग बाहर साइड आ गए।
अब आपको साइड पे स्टिचेस चलानी है फिटिंग के अकॉर्डिंग, जितनी आपकी फिटिंग है। मेज़र करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें ऑलरेडी हम मेज़र के मेजरमेंट के अकॉर्डिंग लेके चले हैं, पहले फिटिंग वाले ड्रेस के अकॉर्डिंग, तो वो उसके अकॉर्डिंग करनी है। फिटिंग करने के बाद एक बार ट्रायल कर लें, पहन के देख लें कि सही है या नहीं, फिर से और फिटिंग कर लें, वो आपका काम है, देख लें एक बार, ठीक है। जैसे फिटिंग होती है उसके बाद ये जो जॉइंट है ना यहाँ पे, ये इक्वल होना चाहिए। ये जो कपड़ा आपको दिखा रही हूँ ना साइडों पे, इक्वल होना चाहिए क्योंकि हमें फोल्डिंग करनी है अब हम यहाँ पर, ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। अब हमें क्या करना है, सिर्फ एक बार सिंगल फोल्ड करना है, पैर पैर, मतलब आधे इंच से भी कहेंगे दो या तीन पॉइंट, इतना ही इतना ही हमें सिंगल फोल्ड करना है। अगेन ऊपर बस्ट वाली लाइन सारी और नीचे हमारी कमर वाली लाइन सारी, ऐसे हमें नीचे फोल्ड करना है ये वाला, बट एक बार ही करना है, डबल फोल्ड नहीं करना। पहले हम सिंगल करेंगे, अगर डबल करेंगे तो सल आ जाता है। सिंगल फोल्ड होने के बाद कुछ ऐसा लग रहा है, ये सिंगल फोल्ड हुआ है अभी। अब हम इसे करेंगे डबल फोल्ड, लाइक फिर से फोल्ड करेंगे इसको। अभी आपको दिखाती हूँ कैसे करना है। इस तरीके से आपको फोल्ड करना है, ऐसे फिनिशिंग आती है और प्लस कोई भी सल नहीं आता। जैसे मार्केट में बने हमें Corset मिलते हैं वो ऐसे ही होते हैं। तो हमें अब फिर से इसे स्टिच करना है फोल्ड करके अंदर वाली साइड, तो अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे हो गया है कंप्लीट रेडी। बस जब भी मैं एक ही चीज़ कहूँगी इसमें, जब फिटिंग करो एक बार चेक कर लो, ट्राई कर लो कि आपकी फिट प्रॉपरली आया है या नहीं। तो ऊपर नीचे जो भी होता है, मतलब हम कम ज़्यादा करना है, कटिंग कर सकते हैं। और जिप मैंने इसमें जो चेन डिटेलिंग है वो मैंने इसलिए नहीं करी क्योंकि स्ट्रेचेबल है। अगर आपके स्ट्रेचेबल जीन्स नहीं है, आपको लगता है हमें हार्ड लगता है पहनना, तो आप इसमें जिप डिटेलिंग कर सकते हैं। फ्रंट पे कर सकते हैं जहाँ पे बिल्कुल एक जॉइंट आया ना फ्रंट वाला, वो बैक करना चाहो बैक करो, साइड पे करना चाहो साइड पे, वो आपकी चॉइस है। बट मैंने नहीं किया बिकॉज मेरे जीन में स्ट्रेच अच्छा खासा था। तो ये इसकी लुकिंग लग रही है। मैंने हाई वेस्ट जीन के साथ पहना है इसको, मैंने शॉर्ट्स के साथ ट्रायल करा है, तो काफ़ी प्रीटी बना है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल नीचे ही नीचे आया जा रहा है। तो आपकी चॉइस है। जो मैंने यहाँ पे ऊपर वी से शेप बनाई है, आप राउंड भी कर सकते हो यहाँ पे, वो आपकी चॉइस है टोटली। बट मैंने जो Corset देखा था मतलब अर्बैनी का, मैंने सेम वैसे इसका पैटर्न रख दिया। सो ये कंप्लीट लुक है। लेट मी नो गाइस कि आपको कैसा लगा। बहुत प्रिटी बना है, फिटिंग बहुत अच्छी आई है। बस यही कहूँगी बार बार कि जब फिटिंग करते हो तो एक बार पहन के देख लिया करो, ये नहीं कि फोल्डिंग कर लो ऊपर नीचे से फिर आपको लगे कि हमारे तो लूज़ आ रहा है, ठीक है। तो अगर आपको ये Corset पसंद आता है तो प्लीज़ Like करना वीडियो को, चैनल को Subscribe करना, also press the bell icon and बताओ आपको ये कैसा लगा। आप इसमें बुनिंग भी कर सकते हो। नेक्स्ट टाइम मैं कभी बनाऊंगी तो मैं बुनिंग के साथ बनाऊंगी, फिलहाल तो मैं आपको बिना बुनिंग के बताया है। So that is the today's video, I hope you like it. तो अब मैं मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए take care, bye and love you so much, bye bye.